हेलो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हेविट ओल पे आज हम बात करेंगे आखिर केस दे अमेरिका पहुचा भगवान सिम का ज्योती लेंग अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर से कीजिए भारत मंदिरों का देश है, यहां आपको दोदो कदम की दोरी पर मंदिर नजर आजायेंगे भारत की धर्ती को देव भूमी मानी जाती है पुराणिक कताओ के अनुसार हिंदु धर्म के कई देवी देवताओं ने इसी धर्ती पर जन्मलिया था और ये धर्ती ही उनकी कर्म भूमी भी रही है लेकिन आप भगवान ने नया चमतकार दिखा दिया है हमारे देश से हजारों मिल दूर अमेरिका में भी एक जोतिलिंग है जहां बना त्री महाकालेश्वर मंदिर काफी चर्चित है महाकालेश्वर मंदीर अमेरिका में पहला जोती लिंग मंदीर है ये मंदीर भगवान सिव के रुद्र आउतार को दर्शाता है मंदीर में पुझे जाने वाला सिवलिंग दो तन्ड ग्रेनेट से बनाया गया है इस सिवलिंग पर 108 छोटे-छोटे सिवलिंग भी बनाए गए है जिन है सहस्त्र लिंगम कहा जाता है एसा माना जाता है कि ये सिवलिंग की सक्ति को 1000 गुना बढ़ा देता है इस मंदीर को भारत के साथ बढ़ा तगड़ा कनेक्शन है इसका मुल्स्वर्प वालम मंदीर महाकालेश्वर मध्यप्रदेश के उजेन में स्थीत है ये देश के 12 मुख्य ज्योति लिंगो में से एक है पगवान सिव के बारे में प्रचलित कहान्यों के अनुसार यूएस इस मंदीर के दक्सिन में है जम्रूत्यू और विनास का प्र प्रूरी है इसी बात को ध्यान रखकर इस मंदीर की स्थापना की गई है ये भी माना जाता है कि इस रूप में सीव मुरूत्यू और काल पर जित पा लेते हैं इसलिए इस समय उनसे कुछ भी मागने पर वो पुरा हो जाता है स्वामी सथा सीवम ने अपनी फाउंडेशन क सास्वत विश्वाश के आधार पर इस मंदीर को प्रतिस्थापित किया था आपको बतादे स्वामे सथा सिवम चेन्ने के महान संथ और पुजारी शामबा मुर्ती सिवाचरियर के पुत्र है 1990 में स्वामी ने 12 पवित्र जोतिलिंगो को यूएस ले जाने पर विचार किया उन्होंने इस बात को इंडियन अमेरिकन कम्यूनिटी के बिच भी रखा 2010 में उन्होंने इस सिधी के लिए 108 चंडी यगन किये और भगवान से मनोकामना पुर्ण हो जाने का असिर्वत मागा उसी यगन के प्रताप से कई पहाडों और समुद्रों पार करकर जोतिलिंग लाहोंडा आपहुचा इसी तरह से अमेरिका में पहला जोतिलिंग स्थापित किया गया और अब वहां के सारे भारतियों को भगवान सीव के दर्शन का लाब भी मिल रहा है आज का वीडियो यहीं पे सम आप करते हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब जरूर से कीजिए फिर मिलेंगे कुछ नए वीडियो के साथ